हेलो एस्पिरेंट्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग अपने घर में ठीक होंगे और आपके घर वाले भी ठीक होंगे। सो, अभी तीन चार दिन पहले ही मैंने आपके लिए एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बोला था कि आपका जो JKSSB finance account assistant है वो इसी हफ्ते में आपका पूरा शेड्यूल आ जाएगा, वो आ चुका है। और मैंने आपको दो डेट बताई थी, एक ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ फेब और एक बताई थी सिक्स ऑफ मार्च। तो आप देख सकते हैं सिक्स ऑफ मार्च को आपका जो JKSSB finance account assistant का पेपर जो है वो शेड्यूल हो चुका है और ये लास्ट आपका फाइनल नोटिस है। इसके बाद पेपर पोस्टपोन होने के ज़ीरो परसेंट चांसेस है। तो सिक्स ऑफ मार्च को आपका आपका पेपर होके ही रहेगा और बाकी भी आए हैं। तो मेरा अभी वीडियो बनाने का ये मकसद है कि मीन्स कि आपके पास अप्रॉक्सीमेटली अभी मिला के, जैसे आज आपको पता आज फोर्थ है, राइट। सो जैसे आपको पता आज क्या है फोर्थ और पेपर है आपका सिक्स ऑफ मार्च को। मीन्स कि मिला के अगर आप चलेंगे तो आपके पास ट्वेंटी एट डेज़ रह गए, क्योंकि फोर्थ भी आज ख़त्म हो गया, कल है पाँच। तो आपके आप लगा लो कि आपके पास ट्वेंटी एट डेज़ है और ट्वेंटी एट डेज़ में आपने क्या करना है, रिवाइज़ करना है पूरा फिर से JKSSB account assistant का सिलेबस। और वो JKSSB के जो ACCOUNT ASSISTANT syllabus आपने रिवाइज़ करना है वही पूरा आपके लिए एक रिवीजन हमने पूरा एक सिलेबस को ब्रेकअप किया है, राइट। सिलेबस को ब्रेकअप करके पूरा आपके लिए एक शेड्यूल तैयार करा हुआ है। तो वो आप वो देखते मैं अभी आपको बताता हूँ कि किस तरह से आपने जो है ये जो ट्वेंटी एट डेज़ है उसमें आपने किस तरह से प्रिपरेशन करनी है। सो ये रहा पूरा जो रिवीजन प्लान हमने बनाया हुआ है और ये पूरा मीन्स कि आपकी इसमें टेस्ट सीरीज़ भी रहेगी। ट्वेंटी फाइव टेस्ट टेस्ट हमने जो है प्रिपेयर करे हैं, ऑनलाइन टेस्ट है, उसके लिए आपको हमारी ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी, राइट। उसका तो लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो पूरा सिलेबस का हमने ब्रेकअप किया हुआ है, आप देख सकते हैं। आपने जो रिवीजन है तो आज ये जो टेलीग्राम पे तो आपको पूरा शेड्यूल, ये जो रिवीजन प्लान है वहाँ पे मिल जाएगा। तो बस ये सिलेबस पकड़ लो और इसके मुताबिक चलो। ये पूरे ट्वेंटी फाइव टेस्ट है, मीन्स कि ट्वेंटी फाइव डेज़ में आपका सिलेबस जो है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। अगर आप कल से इस सिलेबस को फॉलो करते हो, अगर कल से शुरू करते हो तो आप देखो तो ये जो फर्स्ट जो टेस्ट है उसमें हमने ये चार टॉपिक जो है general knowledge special reference to J and K U T, right, जो कि थर्टी मार्क्स का, उसके पहले चार जो टॉपिक्स हैं, राइट, वो हमने फर्स्ट टेस्ट में रखे हैं। तो आप ये चार टॉपिक कल तक कंप्लीट करें और शाम को जो है आप टेस्ट वहाँ पे दे सकते हैं। जो टेस्ट है, एक और चीज़ मैं बता दूँ, उसमें वन थाउजेंड प्लस बहुत important M C Q, most important M C Qs उसमें कवर किए हैं और एक तरह से आपके एम सी क्यूज़ भी सॉल्व हो जाएंगे थाउजेंड प्लस, राइट। तो बहुत ज़्यादा होते हैं थाउजेंड प्लस, राइट। और सेकंड टेस्ट जो आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये रहा सेकंड टेस्ट। मीन्स कि ये पूरा ट्वेंटी फाइव डेज़ लेके चले आप तो पूरा आपका सिलेबस जो है well before the exam complete हो जाएगा। जैसे सेकंड टेस्ट है उसमें हमने तीन टॉपिक्स रख दिए हैं, important rivers, lakes in India, weather, climate, environment, ecology and biodiversity. तो सेकंड टेस्ट मीन्स कि आप पूरे दिन में ये प्रिपरेशन करें और शाम को आप टेस्ट को अटैम्प्ट कर सकते हैं। टेस्ट जो है बहुत ही अच्छे तरीके से बनाए गए हैं। और जैसे तीसरा टेस्ट है, इसी जो फर्स्ट आपकी सेक्शन थी general knowledge with special reference to J and K U T, इसको तीन टेस्ट में डिवाइड किया है, मीन्स कि तीन सेक्शन में इस कंपोनेंट में इसको डिवाइड कर दिया। तो ये तीसरा जो है इसमें पूरा आपका जे एंड के का थर्ड टेस्ट में पूरा इंक्लूड हमने इसमें किया हुआ है, राइट। तो उसके बाद नेक्स्ट जो आपका आ गया, आप देख सकते हैं यहाँ पे जनरल इकोनॉमिक्स, ये टेन मार्क्स का है। तो जनरल इकोनॉमिक्स का जो पूरा सिलेबस है उसको भी हमने तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। जो फोर्थ टेस्ट रहेगा उसमें ये चार टॉपिक कवर हो रहे हैं, उसके बाद फिफ्थ टेस्ट जो रहेगा उसमें ये चार टॉपिक कवर हो रहे हैं, और उसके बाद जो सिक्स टेस्ट है उसमें ये चार टॉपिक्स कवर हो रहे हैं। बिल्कुल सिस्टमेटिक वे से बनाया गया है ये सिलेबस ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि बहुत सारे बच्चों के क्वेरीज आ रही थी सर किस तरह से रिवीजन करें, अब फिर से रिवीजन करना है तो किस तरह से करें। तो ये पूरा एक रिवीजन प्लान है सिर्फ आपके लिए, राइट। अब देखो साइंस आ गया, फिर जनरल सन साइंस जो है टेन मार्क्स का है ये, तो टेन मार्क्स का है। तो जनरल साइंस का भी जो आपका सिलेबस है उसको भी हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया है। सेवन टेस्ट में ये टॉपिक्स आ जाएंगे, एट टेस्ट में ये सारे टॉपिक्स आ जाएंगे और नाइन टेस्ट में ये सारे टॉपिक्स आ जाएंगे, राइट। तो आगे बात करते हैं, आगे आपका जो नेक्स्ट सिलेबस का component that is knowledge of computer, ये भी टेन मार्क्स का आ रहा है। तो इसको भी हमने तीन टेस्ट में डिवाइड कर लिया है, राइट। तो जो आपका टेंथ टेस्ट रहेगा उसमें ये सारे टॉपिक्स आ रहे हैं, उसके बाद इलेवन टेस्ट में ये आ रहे हैं टॉपिक, उसके बाद ट्वेल्थ टेस्ट में ये सारे टॉपिक आ रहे हैं। और उसमें हमने हर बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज कवर किया। मीन्स कि आप लगा लो कि ये जो टेस्ट सीरीज़ है इसमें आपके बहुत सारे जो एमसीक्यूज़ हैं पेपर में आपको देखने को मिलेंगे। तो लास्ट जो हमारी सिलेक्शंस भी हुई थी पंचायत ACCOUNT ASSISTANT में, वो इन्हीं मटेरियल के थ्रू हुई थी। अब आ गया मैथमेटिक्स, ये भी टेन मार्क्स का है। तो मैथमेटिक्स का भी हमने तीन पार्ट में सिलेबस को डिवाइड कर दिया। ये तीन जो टॉपिक हैं थर्टीन टेस्ट में आ गए मोस्ट इम्पॉर्टेंट, उसके बाद फोर्टीन टेस्ट में ये तीन टॉपिक कवर होंगे और उसके बाद फिफ्टीन टेस्ट में ये तीन कवर होंगे, राइट। उसके बाद <clears throat> नेक्स्ट जो है आपका that is आपका आ गया स्टैट्स। तो नेक्स्ट जो है स्टैट, ये भी आपको टेन मार्क्स की जो है स्टैट्स आपको आ रही है। तो स्टैट में आपको जो स्टैट का सिलेबस भी हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया है। तो फर्स्ट जो आपका सिक्सटीन टेस्ट है उसमें सात ये चार टॉपिक्स आएंगे, सेवनटीन टेस्ट में ये सारे टॉपिक्स आएंगे, एटीन टेस्ट में ये सारे टॉपिक्स आगे। तो नेक्स्ट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है that is your accountancy and the book keeping, thirty marks का आ रहा है। तो इसको हमने <coughs> ज़्यादा पार्ट में डिवाइड कर लिया है क्योंकि इसका सिलेबस लेंथी है। तो जो पहला इसका जो टेस्ट है अकाउंटेंसी का, मीन्स की नाइनटीन टेस्ट जो आपका रहेगा उसमें चार टॉपिक्स आएंगे। उसके बाद नेक्स्ट जो ट्वेंटी टेस्ट है उसमें भी चार टॉपिक्स रखे हैं। उसके बाद ट्वेंटी फर्स्ट टेस्ट जो है उसमें भी हमने क्या चार टॉपिक्स रखे हैं अकाउंटेंसी के, क्योंकि अकाउंटेंसी सिलेबस जो है इट्स बिट लेंथी है, तो इसको हमने चार uh, पांच पार्ट्स में डिवाइड किया। जो ट्वेंटी सेकेंड टेस्ट है उसमें ये सारे टॉपिक्स आ रहे हैं, राइट। उसके बाद जो ट्वेंटी थर्ड टेस्ट है उसमें ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आ रहे हैं। तो इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ ये जो टेस्ट सीरीज़ है बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, राइट। ट्वेंटी फाइव डेज़ के अंदर आपका कंप्लीट सिलेबस जो है रिवाइज भी हो जाएगा और बहुत सारे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ भी आप कवर कर लोगे इस टेस्ट सीरीज़ के थ्रू। तो उसके बाद जो आपका लास्ट कंपोनेंट है that is general English, वो ये आपको टेन मार्क्स का आ रहा है। तो जनरल इंग्लिश को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है। ट्वेंटी फोर्थ टेस्ट में ये सारे टॉपिक्स आएंगे, उसके बाद ट्वेंटी फिफ्थ टेस्ट जो है उसमें ये सारे टॉपिक्स आएंगे। तो ये आपकी रही twenty five days revision plan. Revision plan भी रहा और पूरा का पूरे आपको बहुत सारे जो है इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ भी मिल जाएंगे। वन थाउजेंड प्लस एमसीक्यूज़ है इसमें और सब लोगों ने इसको मिला के बनाया है। जैसे अकाउंटेंसी की बात करें, सुमित मैम, इकोनॉमिक्स की बात करें रिनी मैम, मीन्स की डिफरेंट फैकल्टीज़ ने इसमें जो है आ, क्या बोलते हैं पेपर जो है सेट करे हैं। तो इसमें बिल्कुल जैसे ऑनलाइन पेपर रहता है वैसे ही इसमें रहेगा। Multiple choice question zero point two five negative marks भी आपके उसमें रहेंगे, आपको आपका स्कोर भी वहाँ पे दिख जाएगा कितने गलत है कितने सही है। So all the very best to all of you. Good things come to people who wait, but better things come to those who go out and get them. We always try to provide you the best of the best. Find a difference at this junction. Means कि आप अगर ये टेस्ट सीरीज ज्वाइन करोगे आपको डेफिनेटली हंड्रेड एंड टेन परसेंट गारंटी है कि आपको बहुत सारी नई चीज़ें अभी भी आपको जो है पेपर में देखने को मिलेंगी, क्योंकि बहुत सारे हमने इसमें नए एमसीक्यूज़ जो है कवर करे हैं, right. So test series join करना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये पूरा प्लान एक बना है, सिलेबस को हमने ब्रेक किया है, राइट। तो इसके लिए हमारा ऐप डाउनलोड करें और आपको टेलीग्राम में भी मैं उसका लिंक जो है आपको प्रोवाइड कर दूंगा। So thank you for watching. और अगर हाँ एक और चीज़ बोल दूँ, अगर आपको कोई भी और क्वेरीज है, कुछ भी कोई चीज़ आपको रिक्वायरमेंट है, तो इस वीडियो को कमेंट सेक्शन में भी आप बोल सकते हैं।
और व्हाट्सएप पे भी आप हमें मैसेज कर सकते हैं, right. So thank you for watching और अच्छे से प्रिपरेशन करें, ये आपका फाइनल टाइम है, राइट। इसके बाद पेपर पोस्टपोन होने के चांसेस नहीं है। Okay, so thank you for watching, have a nice day.